दोस्तों, जब भी एच आई वी एड्स का नाम आता है, हमारे दिमाग में एक पिक्चर क्लियर होती है कि नहीं बच पाएंगे, पर ऐसा नहीं है, क्योंकि जब भी ये ऐसी बीमारी होती है पेशेंट तुरंत एलोपैथिक की तरफ भागता है। वहां पे एक ही ऑप्शन है घूम फिर के, वो है एआरटी, ठीक है। पर वो एक अल्टरनेट ट्रीटमेंट की तरफ जाते ही नहीं है, बहुत से लोग नहीं जाते हैं, ना ही उनकी तरफ रिसर्च करते हैं, क्योंकि उनको डॉक्टर्स ने पहले ही डरा दिया होता है कहीं इलाज नहीं है इसका, ठीक है, आप कहीं ठीक नहीं हो सकते। जबकि एचआईवी का जो आयुर्वेद में बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट हैं, बिना किसी साइड इफेक्ट के हैं। तो आज के वीडियो में इसी बारे में हम लोग बात करने वाले हैं कि जो आशा की नई किरण है एच आई वी एड्स के अंदर आयुर्वेद, तो उसके अंदर क्या है क्या नहीं है, हो सकता है कि नहीं हो सकता, सब कुछ बात करेंगे। तो वीडियो के एंड तक बने रहिए। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को Subscribe कर दें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr Manish Sharma और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Ayurveda Kingdom. दोस्तों देखिए, सच्चाई की बात करें, सच्चाई बोलता हूं, देखो एलोपैथिक दवाइयां लेते हो आप, ठीक है, अंग्रेजी दवाइयां लेते हो, अगर कुछ लोग एलोपैथी से नहीं समझते हो तो अंग्रेजी दवाइयां लेते हो आप, ठीक है, एक ऑप्शन है वो है एआरटी, ठीक है। अभी एआरटी आप जो ले रहे हैं लोग, उनसे पूछ के देखिए कि कितने टाइम तक, क्योंकि एक टाइम होता है कि जहां जाके आपको एआरटी भी काम करना बंद कर देती है। गलती से एक दिन भी छोड़ दिया आपने तो वो पुराना साफ हो जाता है और दवाई बिल्कुल आपको असर करना बंद कर देती है, ठीक है, क्योंकि एक फिक्स टाइम होता है इसका। आयुर्वेद में भी फिक्स टाइम होता है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि काम करना ही बंद कर देगी, ठीक है। दूसरी चीज, साइड इफेक्ट्स। एलोपैथिक में बहुत ज्यादा साइड इफेक्ट्स हैं एआरटी के। आप ले रहे हो, आपकी किडनी, लीवर, इन सब पे बहुत ही खतरनाक इफेक्ट डालती है वो, और बाद में जाके आपका जो सी डी फोर है एक बार के लिए बढ़ता है, फिर एकदम से नीचे आता है, ठीक है। और की साइड इफेक्ट की बात करें तो स्किन पे जो कालापन आ जाता है, काले हो जाते हैं लोग उसकी वजह से, तो ये खतरनाक साइड इफेक्ट है। जो लोग, मेरे को ये समझ में नहीं आता कि आप लोग क्या सोच के कि भाई आयुर्वेद के अंदर आपको बोल दिया किसी ने कि भैया आयुर्वेद के अंदर इसका नहीं है और कहीं नहीं है, आप एआरटी ही लोग क्यों नहीं है भाई। आयुर्वेद में हम भी दे रहे हैं, बहुत से लोग दे रहे होंगे, मुझे नहीं पता, बाकी हम दे रहे हैं, मुझे बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिल, मिल रहे हैं पेशेंट्स के, बिल्कुल पॉजिटिव रिस्पॉन्स आ रहे हैं, काफ़ी अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं और बिना किसी साइड इफेक्ट के, ठीक है। मेरे काफ़ी पेशेंट बिल्कुल अपने घर जा चुके हैं, दवाइयाँ ले लेके बिल्कुल ठीक हैं अब वो। क्यों क्यों आपको अल्टरनेट वैथी पे भरोसा नहीं हो पाता है? आप एक बार लेके देखिए, आप लेके, ये तो है नहीं कि भैया आपकी जिंदगी ले ली किसी ने, आपको ऐसा लगता है तो आप एआरटी चालू रखिए ना साथ में। अगर आपको डर लगता है कि भैया मुझे कुछ हो ना जाए, क्योंकि यार जान का खतरा सबको रहता है, जान की फिक्र सबको है, तो आप एआरटी चालू रखो ना, किसने रोका आपको? एआरटी चालू रखो, साथ में आप आयुर्वेद स्टार्ट करो, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आयुर्वेद दवाइयां अच्छी हैं, दम है, आपको रिजल्ट मिल रहा है, तो आप कंटिन्यू करो, ठीक है। बाकी बाद में सब छोड़ दो, आयुर्वेद कंटिन्यू करो। एक बार स्टार्ट करने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है, क्योंकि आयुर्वेद के अंदर क्या होता है ना, बेसिकली आयुर्वेद का जो मोटो यही है कि स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम और आतुर से विकार प्रशमनम।
यानी कि स्वस्थ के स्वास्थ्य की रक्षा करना, और आतुर यानी जो बीमार हो चुका है उसके स्वास्थ्य की रक्षा करना, यानी उसको ठीक करना, सॉरी, ठीक है। तो जो बीमार हो चुका है यानी जो आदमी स्वस्थ है उसको तो सही रखो बिल्कुल। आयुर्वेद दवाइयां दो तरीके से ली जाती हैं, हेल्दी पर्सन भी ले सकता है और बीमार पर्सन भी ले सकता है। हेल्दी पर्सन इसलिए ताकि वो बीमार ना हो, बीमार इसलिए ताकि वो हेल्दी हो सके, ठीक है। ये आयुर्वेद का मोटो है, ये एलोपैथिक के तरह नहीं कि ली कोई भी बीमारी के अंदर बीमारी दब गई फिर पड़े रहो, ठीक है, और फिर जब उठ के भागने लगी बीमारी तो फिर ले लो डर के मारे, ऐसा नहीं है। आप लोगे जड़ से खत्म करेगी बीमारी को, आपकी कोई भी बीमारी हो उसको जड़ से खत्म करेगी, फिर आपको रिलैक्स देगी शरीर को। तो एक बार भरोसा लेके देखो, क्योंकि आयुर्वेद हमारी शास्त्रों का अरबों, मतलब आप खुद सोच के देखो, एक ऐसी पैथी जिसको किसी ने सपोर्ट नहीं किया, बहुत से लोगों ने इसको दबाने की कोशिश की, फिर भी आज अपने दम पे खड़ी है। क्यों खड़ी है? कुछ तो दम होगा ना इसके अंदर, समझ रहे हो बात को, कि हमारे देश पे इतने आक्रमण कर, आक्रमणकारियों का आक्रमण हुआ और बहुत से लोगों ने इस आयुर्वेद को दबाने की भी कोशिश की है। आज के टाइम में भी आप देख रहे हो, लाइव एग्जाम्पल है, आयुर्वेद को बढ़ावा दिया ही नहीं जा रहा हमारे देश के अंदर, फिर भी आयुर्वेद अपने दम पे खड़ा है, क्योंकि दम है इसलिए खड़ा है, है ना। तो आप लेके देखो, जितने भी एच I V patients हैं मैं उनको एक बार बोलूंगा कि भाई आपका ए आर टी चल रहा है, चलने दो साइड में, ठीक है, साथ में आयुर्वेद चलाओ आप, ठीक है। अगर आपको लगता है बढ़िया रिजल्ट है तो कमेंट में आगे बताओ सबको, जहां भी आप देखो वहां लोगों को बताओ, अवेयर करो कि आयुर्वेद बेस्ट है। बाकी आपको अगर वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करो, नहीं अच्छा लगा तो मत करो, कोई दिक्कत नहीं, आपके ऊपर है, क्योंकि हमारे देश की पैथी है, बढ़ाना हमारी जिम्मेदारी है। मैंने अपना काम कर दिया, बाकी आप आगे आपके ऊपर छोड़ता हूँ, ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।